बंकर की कोई टरनल सौरी बंकर की कोई वीडियो बना के डाली आप तो इस तरीके की पाइप लगती हैं ये दो पाइप जो है इतनी लंबी पाइप नहीं थी तो 20-20 फूट की दो पाइप हैं जिनमें बीच में कहीं पर क्या है इसमें जोड लगाया जाता है सॉल्वेंट के ट्रू इन को चिपका आजाता है और ये श्पाइक गोट होते हैं जो यह है ये पाइक गोट है तो इन में अभी जो यहां पर ड्रेल से जो चे थे इसको उपन कर दिया जायेगा अपन करने के बाद इसी छेद से जो नीचे से ब्लोर की जो हवा निकलती है और यह इसमें द आवल तक कैसे मसाला डलता है नीचे से जमीन से लेके यहां पर हमने यह खोद बनवाई है ताकि जितना भी पानी है जो सारा का सारा पानी ड्रेन होगा जब इसके अंदर कंपोस्ट डाला जाएगा उसके पलटा जो भी है तो पानी इसके थूप बहार निकले यहां से ऐसा य पूरे नहीं लगे हुए है आज प्लंबर आ या तो अभी यह बीच में बचे हुए हैं यह इस तरीके से न पाइप में ड्रिल करा जाता है यह लंबी पाइप होती है फिटी के थूरू इसको छोटी पाइप से जोडा जाता यह इस तरीके से पूरा महां तक ऐसे एक करी जाती है उसके बाद जो पाईपैस में साँरे के सारी च्छेद करे जाते हैं रिल चाहर च्छेद है इस तरीके से निकले हैं गरOFF है होल का ग्यों हैं त यह हमारा चालिश का है 14 लो भाय चालीस के टनल करें हैं तो है रहलие प्लस्तर चला हुआ इसमें कल सरीया बंद जाएगा और उसके बाद फिर इसमें जो आर सीसी का काम चालू हो जाएगा अब यह पूरा का पूरा इसको पूरे के पूरे वैटिंग प्लेट फॉर्म पे कितना लंबा है यह पिछे